पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। सबको यीशु। ईश्वर ने हम सबको प्यार करते हैं, इसलिए पिता परमेश्वर ने अपने एकलौते पुत्र ईसा मसीह को पृथ्वी पर भेजा। और भारत में रहने वाले हजारों साल पहले से ही ईसा मसीह के बारे में, ईसा मसीह का आगमन, आगमन के बारे में जो हिंदू धर्म के धर्म ग्रंथ वेद ग्रंथों में लिखा हुआ है, लेकिन उस वेद ग्रंथों को छिपा कर रखा और इतिहासों को, कहानियों को बाहर दिखाया। और उस वेद ग्रंथों में बहुत अच्छा से ईसा मसीह के बारे में लिखा हुआ है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, हमको मालूम ईसा मसीह को धोखा देने वाला एक यूदस इसकारियोती के बारे में लिखा हुआ है। उस यूदस इसकारियोती के बारे में संत योहन का सुसमाचार अध्याय छह का सत्तर में, आ, सेंट जॉन चैप्टर सिक्स सेवेंटी में लिखा हुआ है, आ, छह सत्तर में लिखा हुआ है, वह एक शैतान है। यूदस के बारे में, यूदस इसकारियोती के बारे में बाइबल सिखाता है वह एक शैतान है, अबदूत है। क्यों? क्योंकि उसने उस सच्चे ईश्वर को तिरस्कार किया, सच्चे ईश्वर को जानने के बाद, पहचानने के बाद उसने धोखा दिया, क्योंकि तीस सिक्का के लिए उसने धोखा दिया। जैसे यूदास ने तीस सिक्का के लिए जीवन के नाथ ईसा मसीह को धोखा दिया, उसी प्रकार आज इस दुनिया में रहने वाले बहुत से लोग पैसा के लिए अपने दोस्तों को, अपने भाइयों को, अपने माता-पिताओं को धोखा दे रहा है। आपके अपने पति को, पत्नी को धोखा देता है पैसा के लिए। सब आजकल पैसा चाहिए, उन्नति चाहिए, अच्छे अच्छे घूमने वाला कुर्सी चाहिए, आराम का जिंदगी चाहिए। इसीलिए जो आराम का जिंदगी चाहते हुए आलस्यपन बनकर दूसरों का मेहनत का कमाई चाहते हुए दूसरों को धोखा देने के लिए बहुत से लोग इस दुनिया में जी रहा है। इसी प्रकार यदि कोई जी रहा है मेरे भाई और बहनों, उनके अंदर एक यूदास का स्वभाव वे लोग धारण किया। यूदास का स्वभाव क्या था? ईसा मसीह को भी जिन्हें उसको अधिकार दिया था अपदूतों को निकालने के लिए, रोगियों को चंगा करने के लिए, सुसमाचार की प्रचार करने के लिए, ईसा मसीह ने उसको भी अधिकार दिया। जब बारह शिष्यों को अधिकार दिया, उस अधिकार यूदस इसकारियोती को भी मिला था, लेकिन उसने, उसने उसको जो अधिकार मिला था, मिलने के बावजूद भी इस जीवन के नाथ ईसा मसीह को तीस सिक्का के लिए धोखा दिया, क्योंकि वो धोखा देने का इच्छा शैतान उसका दिल में उत्पन्न कराया, उत्पन्न कराया। उसी प्रकार मेरे भाई और बहनों, आपके भाइयों के बहनों के विरुद्ध धोखा देने के लिए कोई स्वभाव आपके, आपके अंदर है, उत्पन्न हुआ है, तो आप समझ लो शैतान की प्रेरणा से उस भावना, उस स्वभाव आपके अंदर जड़ पकड़ लिया है। हालेलुया। इसलिए ये जानकर, पहचान कर, जान पहचान कर, वचन सुनकर ईसा मसीह के साथ जुड़े हुए एक नया जीवन बिताने के लिए, मेरे भाई और बहनों, आप अपने भाई को धोखा देने के लिए, बहनों को धोखा देने के लिए, समाज को धोखा देने के लिए, कुछ लोग अपने माता पिता का धोखा देते हैं, कुछ लोग अपने बच्चों को धोखा देता है, कुछ लोग अपने भाई को, बहनों को धोखा देता है। मेरे भाई और बहनों, ये धोखेबाजी धंधा समाप्त करना, क्योंकि ये एक यूदस का स्वभाव है। 2000 साल पहले फांसी लगाया यूदस खुदकुशी किया, उसी प्रकार उसी का चेला बनने के चेला है जो अंदर ईर्ष्या गुस्सा रखता है, जो पैसा के लिए दूसरों को धोखा देता है। मेरे भाई और बहनों, यूदस ने इस लालच रखा था, उसने अपने आप को नष्ट किया। उसी प्रकार हमारे जिंदगी में भी यदि कोई लालच है, पैसा की लालच, उसी के प्रति दूसरों को आप धोखा दे रहा है, इसका मतलब आपके अंदर एक यूदस इसकारियोती अभी भी जिंदा है। यूदस का, यूदस इसकारियोती का एक स्वभाव आपके अंदर जिंदा है। मेरे भाई और बहनों, आप उस स्वभाव को समाप्त करने की कोशिश करें। ईसा मसीह का नाम लेकर उसको समाप्त करें, नहीं तो ईसा मसीह, ईसा मसीह अंतिम दिन में आए, आएँगे, उस दिन आप उसके साथ स्वर्ग राज्य में जाने के लिए असमर्थ बन जाएगा, असमर्थ बन जाएगा। मेरे भाई और बहनों, एक इंसान को इस दुनिया में जीने के लिए प्रभु ने एक बहुत बड़ा मौका दे रहा है। बड़ा मौका, क्या मौका है? आप ईश्वर का संतान बनो या शैतान का संतान बनो। अब ईश्वर का संतान बन सकता है, नहीं तो शैतान का संतान भी बन सकता है। अब ईश्वर का संतान बनेगा तो आप अपना जिंदगी में ईश्वर के, ईश्वर के बारे में जानकारी रखोगे, ईश्वर के संगति में घुटना टेकोगे, ईश्वर का वचन सुनोगे, ईश्वर का अनुगमन करेगे, अनुसरण करेगा, और आपको आखिरी में आनंद जीवन मिलेगा। यदि आप यूदस का स्वभाव धारण करेगा तो ईसा मसीह को जो धोखा दिया यूदस इसकारियोती का स्वभाव धारण करेगा तो आप आपका भाई बहनों को, दोस्तों को, पड़ोसियों को सबका धोखा देते देते आप आखिरी में सर्वनाश हो जाएगा। मेरे भाई और बहनों, हमारा जिंदगी इस दुनिया से समाप्त नहीं हो रहा है। बाइबल का वचनों के अनुसार, ईसा मसीह का, अम, अ, शिक्षा के अनुसार हमारे जिंदगी जो मरने के, मरने का साथ साथ हमारा जिंदगी समाप्त नहीं हो रहा है, लेकिन ये जिंदगी में हमें एक मौका दिया जा रहा है ईश्वर के बारे में सीखने के लिए, शैतान के बारे में सीखने के लिए। आप इस समाज को नहीं देखना, समाज में जो भा-, विशेष करके भारत में रहने वाले 100 करोड़ से ज्यादा लोग ईसा मसीह को नहीं जानता है। 100 करोड़ से ज्यादा लोग जो भारत में रहने वाला वे ईसा मसीह को नहीं जानता। हम उत्तर भारत में कई राज्य में आया हूँ सुसमाचार की प्रचार करने के लिए, लेकिन वहां पर बहुत गिने चुने लोग हैं, ईसाई लोग, बहुत से लोग अन्य धर्म के लोग हैं, वे लोग यीशु को अभी तक नहीं पहचाना। इसलिए मेरे भाई और बहनों, आप जिस समाज में रहता है वहां पर जो रीति रिवाज है उसी को देखकर आगे नहीं बढ़ना। आप ईसा मसीह का वचन सुने, पवित्र वचन पढ़े और उस वचन के अनुसार ईसा मसीह का अनुसरण करे, पवित्र जीवन बिताने की कोशिश करे। आप पैसा के लिए आप अपने भाई को, बहनों को धोखा ना दे। आप अपने भाई बहनों को, दोस्त, दोस्तों को धोखा ना दे, क्योंकि प्रभु ईसा उस, ईसा मसीह उसे ईर्ष्या करता है, गुस्सा करता है। क्यों मालूम? आप जिससे ईर्ष्या गुस्सा करते हैं, जिसको धोखा देना चाहते हैं, उसको भी ईसा मसीह बचाना चाहता है, उसको भी मुक्ति दिलाना चाहता है। उसको मुक्ति मिलना है तो आप उससे क्षमा करना पड़ेगा। आप जिसको धोखा दे रहा है, जिस, जिसको धोखा देने की कोशिश कर रहा है, कुछ लोग अपने, अपने भाई को ही जमीन के बारे में धोखा देता है, जमीन नहीं देता है उसको। हमारे बाप दादों ने कमा कर रखा, उसका जब बंटवारा करता है, हमारे लिए ज़्यादा चाहिए, उसको कम चाहिए, हमारे लिए अच्छा पोर्शन चाहिए, उनके लिए जो जहाँ पथरीली जमीन है वो देता है, जहाँ पर रास्ता नहीं है, गाड़ी नहीं आता, ऐसे भी लोग हैं। ये सब यूदस का स्वभाव धारण किया हुआ व्यक्ति को पहचानने का निशानियां है। मेरे भाई और बहनों, ईसा मसीह के नाम के कारण उन सबको आप क्षमा करें। और आपने कुछ ये बंटवारे का समय है, नहीं तो दूसरा कोई भी इसी प्रकार हमारे भाई बहनों के बीच में जमीन जो बंटवारा करता है, बराबर करे, बराबर करे, वो ईश्वर को पसंद आता है। जो भाई बहन बड़े खुशी के साथ एकता में रहेंगे, वे बड़े खुशी में आनंद के साथ रहेंगे, स्वर्ग भी आनंदित हो जाएगा, आपके घर में आपको भी आपका मन, मन भी आनंदित हो जाएगा। आपको देखने वाला, आपको जानने वाला पड़ोसी लोग भी आपके प्यार को देखकर आनंदित हो जाओगे। यदि आप भाई बहन आपस में लड़ाई करोगे, आपके पति पत्नी के बीच में लड़ाई करोगे, आपके माता पिता बच्चों के साथ लड़ाई करोगे, तो क्या आपको भी अच्छा नहीं लगता, ईश्वर को भी अच्छा नहीं लगता, आपको देखने वाला पड़ोसियों को भी अच्छा नहीं लगता। मेरे भाई और बहनों, इसीलिए आपके अंदर एक यूदास का स्वभाव है, दूसरों को धोखा देने का, दूसरों को गालियां देने का, दूसरों को धमकियां देने का और अपवित्र जीवन बिताने का। आखिरी में हम दूसरों को सर्वनाश चाहते हुए आखिरी में हमारा सर्वनाश हो जाएगा। मेरे भाई और बहनों, इसी प्रकार एक स्वभाव हमारे अंदर है। तो ईसा, ईश्वर ने यूदास के बारे में बोला, वह एक शैतान था। तो हमारे अंदर इसी प्रकार एक स्वभाव है, तो हमारे अंदर उस यूदस इसकारियोती जी रहा है आज भी, उसको बाहर निकालना, हमारे अंदर ईश्वरीय ज्योति से भरना, हमारा जिंदगी ज्योति की ओर चलना, ईश्वर को देखना, ईश्वर को देखते हुए उसी का अनुसरण करते अनंत जीवन पाने के लिए कोशिश करना। मेरे भाई और बहनों, जो इस वचन सुनता है वे सब, आप सब प्रार्थना करें, बाइबल पढ़े, विशेष करके भारत में रहने वाले सबके पश्चाताप के लिए प्रार्थना करें, क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत दुर्घटनाएं, ईसाइयों के विरुद्ध बहुत जगह पर अत्याचार होने वाला है। बहुत जगह पर ईसाइयों के विरुद्ध अत्याचार होने वाला है। कई सालों से भारत में कई जगह पर गिरजा तोड़ दिया जा रहा है, जो ग्रोटो तोड़ दिया जा रहा है, ईसाइयों को सताया जा रहा है। मेरे भाई और बहनों, ये सब ईसा मसीह को 2000 साल पहले जो कुछ लोगों ने किया वे सब ईसाइयों के ऊपर करने के लिए बहुत से लोग कोशिश कर रहा है, बहुत से लोग कोशिश कर रहा है। मेरे भाई और बहनों, इस 2021 में जो भी ईसाइयों को सताने की संभावना है, तो मेरे भाई और बहनों, अब उन सबों के लिए प्रार्थना करना, क्योंकि वे लोग इसलिए सता रहा है, वे ईश्वर का वचन नहीं सुना। यहूदी जात के प्रधान याजक लोग अन्नास और कैयफास ने ईसा मसीह को सूली पर क्यों चढ़ाया? क्योंकि वे लोग ईसा मसीह का वचन नहीं सुना, उनको नहीं मालूम था यीशु कौन है, वो ईश्वर का पुत्र उनको नहीं मालूम था। आखिरी में सूली पर जब ईसा मसीह को चढ़ाया गया, वहां पर एक गैर यहूदी जो अन्य जात के एक सैनिक था, उसने भाला मारा ईसा मसीह के बगल में, और उसके आंखों में एक अंधा था, उसने उसके आंखों में जाकर जो अंधेपन, उस आंख में एक बूंद खून गिरा, उसकी आंखें खुल गया। तब उसने स्वीकार किया, उसने स्वीकार किया यह सचमुच में ईश्वर का पुत्र मसीह है। मेरे भाई और बहनों, क्योंकि उसने ईसा मसीह का वचन सुना, ये सूली पर ये सारे उन पर टूट फूटा, इतना अत्याचार उन पर चढ़ दिया, उसके बावजूद ही उसने क्षमा करते हुए प्रार्थना किया, ये पिता इनको क्षमा कर, क्योंकि ये नहीं जानता ये क्या कर रहा है। ईसा मसीह के मुख से निकला हुआ उस वचन उस सैनिक ने सुना, तब उसने कहा ये सचमुच में ईश्वर का पुत्र मसीह है। मेरे भाई और बहनों, आपको जो लोग सता रहा है वे नहीं जानता ईसा मसीह ईश्वर का पुत्र है। आप उस ईश्वर ईसा मसीह का बच्चे हैं, ईश्वर का संतान है, उनको नहीं मालूम। इसलिए आप भी प्रार्थना करें, जो हमें सता रहा है, सताने के लिए तैयार हो रहा है, भारत से सारे ईसाइयों को भगाने के लिए कुछ लोग कोशिश कर रहा है, उन सबों के पश्चाताप के लिए वे सब ईसाई बनने के लिए प्रार्थना करें। आप उनके सामने नहीं जाना, आप अपने घर में बैठकर भारत में जो ईसाइयों को सताने वाला, सताने के लिए जो लोग षड्यंत्र रचा रहा रचता है, उन सबों के पश्चाताप के लिए प्रार्थना करें। ये आज नहीं तो कल वे भी ईसा मसीह के सामने घुटना टेकेगा। ईसा मसीह ही एकमात्र यीशु है, ईश्वर है, ये दोहराते हुए ईश्वर के सामने दंडवत करेगा। ऐसा एक कल के लिए हम अपने आप को तैयार करें, ईश्वर के संगति में दीनहीन होकर प्रार्थना करें, जो भारत पूरा सुसमाचार की प्रचार हो जाए, सुसमाचार फैल जाए, सब कोई दोहराए ईसा मसीह ही एकमात्र ईश्वर है, सब कोई घुटना टेके ईसा मसीह ही एकमात्र ईश्वर है। उनके सामने अनुनय विनय होते हुए यीशु का नाम लेने की कृपा सबों को मिलने के लिए प्रार्थना करें। मेरे भाई और बहनों, ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग इसको सब्सक्राइब करें, दूसरों के तक पहुंचाने के लिए शेयर करें और हमारे लिए भी प्रार्थना करना। हम भी लगातार आप लोगों के लिए नहीं, बहुत सारे भारत के लिए नहीं, भारत के लिए नहीं, सारे विश्व के लिए हम प्रार्थना करते हैं। ईसा मसीह का वचन दुनिया भर फैल जाए और बहुत से लोग ईसा मसीह को जान जाए, इससे ईसा मसीह को महिमा मिले और हमको भी सुरक्षित जीवन बिताने की कृपा प्रभु ने देंगे। प्रभु हमें सुरक्षित रखेंगे। यदि आप प्रभु से प्रार्थना करेंगे, प्रार्थना में जीवन बिताएगा, प्रभु अपने छत्र छाया में हम सबों को सुरक्षित रखेगा। यह प्रभु की वायदा है। मेरे भाई और बहनों, दोबारा एक बार और कहता हम, यदि आप इस नए साल में हमको प्रार्थना करता, हमारे लिए प्रार्थना करते हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे सब्सक्राइब जो लिखा हुआ उसमें एक बार दबा दे, आज नहीं तो फिर कब देगा, दबाएगा, आप थोड़ा दबा दे और दूसरों तक भी पहुंचा दे। आप बेल बटन आप दबा दे कि हमारे नोटिफिकेशंस आपके मोबाइल फोन में आ जाएगा। मेरे भाई और बहनों, हमारे लिए भी प्रार्थना करना, बहुत से लोगों तक हमारे वचन को पहुंचने के लिए आप भी प्रार्थना करना। बहुत से लोग पश्चाताप करें और ईश्वर का संतान बन जाए। और यूदस का स्वभाव यदि किसी के अंदर है, वे सब उसको निकाल दे, वो निकाल कर ईश्वर के पास आकर ईश्वर के सामने नमन करे। यीशु और सबको आशीर्वाद। और जो रोग, जो बीमार से पीड़ित है, उन सबों के लिए हम प्रार्थना करता है। हमारे लिए भी प्रार्थना करना। ये पिता परमेश्वर ईसा मसीह के नाम पर हम सबों को आशीर्वाद देना। आपके सामर्थ्य का हाथ बढ़ाकर हम सबों को छूकर हमें पवित्र जीवन बिताने के लिए कृपा देना। यदि कोई रोगी है उन सबों को, अ, स्वस्थ करना प्रभु, क्योंकि आपके लिए कुछ भी असंभव नहीं है। जो पापी है उन सबों को आपके पवित्र लहू से धोकर उन्हें पवित्र जीवन बिताने की कृपा देना प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं। सबको यीशु, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। यीशु।